तो Shafquan, आप जैसे पुरानी टीम में, जिस टीम में थे फॉरवर में, तो तीन साल से आई थिंक वहां पर आप वर्क कर रहे थे, तो वहां पर लाइक तीन साल तक काम किया आपने, आपकी जॉब के साथ साथ में भी इवन वहां पे आप अच्छे से फॉरवर कर पा रहे थे, तो फिर आपने लाइक रीस्पॉन्सरिंग क्यों किया? तो मैं आपसे जानना चाहती हूँ, क्योंकि आपकी जो प्रॉब्लम है, आपने जिस तरीके से सोल्यूशन फाइंड आउट किया, वही प्रॉब्लम शायद लोगों लोग भी फेस कर रहे हैं, तो उनको भी सोल्यूशन मिल जाए, तो थोड़ा सा शेयर करिए।
हाँ, ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है कि रीस्पॉन्सरिंग क्यों किया। वैसे तो देखो, रीस्पॉन्सरिंग मतलब कि बोलते हैं कि करना नहीं चाहिए, राइट, लेकिन वहाँ पे ऐसी मजबूरी आ जाती है क्योंकि हमें इस बिजनेस को लाइफ टाइम करना है, राइट। हम टेम्परेरी तो आए नहीं है एक दो महीने के लिए। तो फ्यूचर के पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे responsoring करनी पड़ी। क्यों? सबसे पहला रीज़न ये था कि वहाँ पे मतलब ऑफलाइन करना होता था, राइट। जितने भी थे हमारे टीम में अपलाइन डाउनलाइन थे, या मतलब ऑनलाइन के बारे में कुछ भी नहीं पता था, राइट। और कहीं ना कहीं वो सीखने के लिए इंटरेस्टेड भी नहीं थे, राइट। तो फिर अचानक से मेरे माइंड में आया, माइंड में क्या, एक्चुअली जो मेरी अपलाइन थी, राइट, आ, उन्होंने ही माइंड में दिया कि हम responsoring करते हैं, चेंज करते हैं, राइट। फिर आई थिंक फिर उनके माइंड में शायद कुछ और आ गया। तो मैंने उनको बोला कि ठीक है, आ, मैं responsoring करूँगा, बट मेरे नज़र में एक टीम है, राइट, जो मेरे माइंडसेट से अलाइन करती है और वो ऑनलाइन अच्छे से कर रहे हैं काम और मैं उनसे सीख भी रहा हूँ, राइट। तो मैं उस टीम में ज्वाइन होना चाहता हूँ, responsoring करना चाहता हूँ। उन्होंने बोला कि ठीक है, आप कर सकते हो, आपने तीन साल मेरे साथ आप आपने दिया एंड यहाँ पे कोई ग्रोथ नहीं हुआ आपका, तो डेफिनेटली आप कर सकते हो, राइट। तो उन्होंने कुछ नहीं बोला। तो फिर उसके बाद मैंने responsoring कर ली, राइट। अब क्या हुआ कि जब अ, मैंने जब ऑफलाइन में था, जब ऑफलाइन में लोग काम कर रहे थे तो मैं तो कर नहीं पा रहा था, मैं तो यहाँ था, राइट। एंड वहाँ पे कोई सिस्टम नहीं था, तो जिस भी पर्सन से मैं बात करता था उनको फिर प्लान दिखाने के लिए टाइम निकालना पड़ता था। एवरीडे अगर एक लोग भी आ रहे हैं, कल दो लोग आ रहे हैं, परसों तीन लोग आ रहे हैं, तो ऑफिस के बाद फिर टाइम निकाल के फिर उनको किसी भी तरह से जूम पे बुला के फिर प्रेजेंटेशन देना एक घंटा, राइट। देने के बाद फिर लास्ट में बोलते हैं ठीक है, सोच के बताता हूँ <laughs> देखूंगा, राइट। तो इस तरीके से काम चल रहा था, राइट। एंड वहाँ पे कोई सिस्टम नहीं था और टीएलएफ में मुझे पता था ऑलरेडी कि कैसे काम होता है, राइट। तो यहाँ पे आने के बाद क्या हुआ कि मुझे एक डायरेक्शन मिल गया, जो डायरेक्शन की कमी थी वो मुझे डायरेक्शन मिल गया। बिकॉज मैं करना तो चाहता था, सारी चीज़ें मैं करना चाहता था, मतलब मुझे मतलब ऐसा कोई भी पर्सन नहीं नहीं चाहिए कि जो मुझे बोले कि काम करो करो, राइट। मैं ऑलरेडी करना चाहता था, मुझे एक सही डायरेक्शन चाहिए था कि मैं यहाँ रह के कैसे कर सकता हूँ। वो टीएलएफ ने प्रोवाइड किया। और वहाँ पे क्या था, जो पहले टीम में था मैं अलोन, मतलब लोनली फील कर रहा था, राइट। कोई ग्रुप ऑफ पीपल नहीं था, कोई टीम नहीं था, राइट। एक तरह से अलोन था। अब यहाँ पे आने के बाद एक वाइब्रेंट कम्युनिटी मिल गया मुझे, एक सपोर्ट मिल गया, एक एनर्जी आ गई, एक इंथुजियाज्म आ गया, राइट। <laughs> अब बिजनेस करने का मजा ही कुछ और हो गया। तो जब मैं इस टीम टीएलएफ में नहीं आया था, उससे पहले कुछ ही वीडियोस मैंने डाले थे, और आने के बाद आई थिंक तीस दिन के अंदर ही मैंने जितने वीडियोस डाले थे यूट्यूब पे, उससे दोगुनी वीडियो मैं डाल चुका था तीस दिन में, राइट। और टेन पीएम का सेशन जो होता है उसका एडिक्शन हो गया, राइट। एक बार मैंने किया तो फिर वो एडिक्शन हो गया, राइट। तो मतलब अल्टीमेटली मैं बोलूँ, कंक्लूजन यही है कि टीएलएफ ने एक डायरेक्शन दिखाने का काम किया मेरे लिए, और एक सराउंडिंग्स, एक इन्वायरमेंट जो होना है वो जो बहुत ज़रूरी होता है आपको ग्रो करने के लिए। जब आपको एक पॉजिटिव सराउंडिंग्स मिल जाए, एक पॉजिटिव एनवायरनमेंट मिल जाए आपको, तो फिर आप डीमोटिवेट हो के भी आप जो है वो आपको आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता, राइट। तो टीएलएफ ने यही काम किया मेरे लिए, एक राइट डायरेक्शन दिखाने का काम किया और एक वाइब्रेंट कम्युनिटी मिल गया, एक वाइब्रेंट सराउंडिंग्स मिल गया मुझे, जहाँ पे मैं काफ़ी अच्छे से काम कर पा रहा हूँ।
तो बहुत बढ़िया Shafquan, बहुत बढ़िया पॉइंट आपने शेयर किए। तो अगर आप भी उन लोगों में से एक हैं जो ये प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं कि आप ऑनलाइन काम करना चाहते हो लेकिन आपकी टीम में आपको जबरदस्ती ऑफलाइन काम करना पड़ रहा है, या फिर आपकी वाइब्स मैच नहीं हो रही है आपके अपलाइन के साथ में, या फिर आपको टीम के अंदर वो इन्वायरमेंट नहीं मिल रहा, अगर आप भी ऐसी वाइब्रेंट कम्युनिटी सर्च कर रहे हो जहाँ पर लाइक माइंडेड पीपल हो, जहाँ पर आप आपके करंट प्रोफेशन के साथ साथ में फॉरवर्ड कर पाए, तो आप हमारे साथ में कनेक्ट कर सकते हैं। आप अगर एक्सप्लोर करना चाहते हो लाइक हम लोग कैसे काम कर रहे हैं, जैसे Shafquan में हमारी टीम में टीएलएफ में कैसे काम होता है, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो पहला लिंक है आप उसको विजिट कर सकते हो। एक 90 मिनट का Masterclass है, आप उसको अटेंड कर सकते हो और उस 90 मिनट की Masterclass को देखकर आप पूरा समझ सकते हो कि हम लोग कैसे काम कर रहे हैं, लाइक हमारा सिस्टम कैसे काम कर रहा है, डिटेल में आप समझ पाओगे। और अगर आप डायरेक्टली responsoring करना चाहते हो, आप अगर हम काफी टाइम से फॉलो कर रहे हो, डायरेक्टली आप हमें ज्वाइन करना चाहते हो, तो Shafquan के यूट्यूब चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रही हूँ, तो आप उनके चैनल पर भी जा सकते हैं और आप मुझसे भी कनेक्ट कर सकते हैं। हमारे नंबर भी आपको हमारे चैनल पर मिल जाएंगे, तो आप हमसे कनेक्ट कर सकते हैं। बाकी अगर आप जिस टीम में हो उस टीम में रहकर भी करना चाहते हो और आप समझना चाहते हो कि लाइक हमारा बैकएंड सिस्टम किस तरीके से वर्क करता है, आप भी डुप्लीकेट करना चाहते हैं आपकी टीम में, क्योंकि आप ऑलरेडी ऑनलाइन काम कर रहे हैं, आपको बस एक सिस्टम चाहिए, एक कैटलिस्ट चाहिए बेसिकली, तो आप हमारी अपकमिंग Masterclass को, अपकमिंग Workshop को अटेंड कर सकते हो, जो कि केवल वन नाइन्टी नाइन रुपीज की है। उसमें आपको डिटेल में हम ऑटोमेशन के बारे में बताने वाले हैं, तो आप उसको समझ सकते हैं, पूरा देख सकते हैं। वो फ्राइडे को होगा, तो आप अभी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं जब भी आप इसको देखते हैं। हर फ्राइडे को हम कर रहे हैं इसको, सो आप अटेंड कर सकते हो। सारे इंपॉर्टेंट लिंक जो है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलने वाले हैं, तो चेकआउट करना बिल्कुल मत भूलना। Thank you, thank you Shafquan, बहुत अच्छा आपने हमारे साथ में टाइम स्पेंड किया, बहुत ज्यादा वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन आपने हमारी ऑडियंस के साथ में शेयर करी। तो हमारी ऑडियंस की तरफ से बहुत बहुत शुक्रिया आपका, जो आपने आपके जॉब के बाद में अभी लाइक नाइन थर्टी नाइन हो रहे हैं अभी, हो सकता है आपने डिनर भी ना करा हो ऑफिस से आने के बाद में, और आप हमारे साथ में कंटेंट शूट कर रहे हैं। तो thank you, thank you so much.
My pleasure, my pleasure Chanchal, thank you for having me.